नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग का आपके अपने YouTube channel Ias Hindi में। आज हमारा ये टेस्ट नंबर नौ है, ठीक है। टेस्ट नाइन हम देख लेंगे सारे क्वेश्चंस क्या है। उससे पहले हम आपका मतलब धन्यवाद कहना चाहते हैं, पूरे Ias Hindi टीम की तरफ से धन्यवाद कहना चाहते हैं और मतलब दिल से धन्यवाद कहना चाहते हैं, क्योंकि आप लोग जो पिछले मतलब कमेंट में फीडबैक दिए और पर्सनल भी सर को जो फीडबैक सारा मिला वो सब पढ़ के मतलब आप विश्वास कीजिए मतलब बहुत ही अच्छा लगा देख के कि किस तरीके से आप सभी लोग एक तो मतलब कैसी कैसी सिचुएशंस में होते हुए भी पढ़ाई कर रहे हैं। गांव से हैं, कोई केरला में है, मतलब मैरिड है, बच्चे हैं, फिर भी एकदम मतलब लगे हुए हैं पढ़ाई में। और इन सभी जर्नी में आपके अगर हमारी तरफ से जो भी आपको सहयोग मिल रहा है हमारे लिए वो बहुत बड़ी चीज़ है कि आप जो इतने अच्छे वर्ड्स हम लोगों के लिए बोले कि हम लोग की तरफ से जो कुछ भी हेल्प हो रहा है आपको अच्छा लग रहा है, काम आ रहा है आपके, वो हमारे लिए बहुत ही बड़ी चीज़ है। उसके लिए आप लोग को तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों। और बस आप अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए, ये सब हमें भी मोटिवेट करता है और हम आपके लिए निरंतर बेहतर प्रयास करते रहेंगे। ये बिल्कुल इसमें कोई कमी नहीं होने देंगे। हमेशा कोशिश हमारी रहेगी कि आपके लिए बेहतर से बेहतर चीज़ें की जाएं, ठीक है। चलिए हम अपने आज के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन, भारत के विकास के क्रम में निर्धनता एक प्रमुख समस्या बनी हुई है। इसे दूर करने के उपाय के रूप में केंद्र तथा बिहार राज्य के द्वारा चलाई गई योजनाओं का समालोचनात्मक परीक्षण करें, ठीक है। ये रहा पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, शक्तियों के विकेंद्रीकरण से आप क्या समझते हैं? इस दिशा में तिहत्तरवां तिहत्तरवें संविधान संशोधन की क्या भूमिका रही है, वर्णन करें तथा बिहार में इससे संबंधित क्या क्या प्रावधान किए गए थे उसे वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान बिहार में इतनी बड़ी जनसंख्या निवास करती है, क्या यह बिहार के विकास में बाधक के रूप में है? परीक्षण कीजिए, ठीक है। ये अब से हम लोग तीन क्वेश्चन देखना शुरू कर चुके हैं, तो तीन तीन क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और जल्द ही अब इसको हम दो दो क्वेश्चन कर देंगे डेली, तो आप लोग अपनी स्पीड को बढ़ाइए। और एक चीज़ और कहना है कि आप लोग जो टेस्ट का जो ड्यूरेशन है दो दिन, कोशिश कीजिए इस दो दिन में ही इस आंसर को कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि देखिए रिव्यू के लिए आप समझ सकते हैं कितनी सारी कॉपियां होती हैं और सभी पूरी टीम अब लग गई है आपका क्वेश्चन को रिव्यू करने में। तो इसलिए आप लोग सपोर्ट कीजिए कि कोशिश कीजिए इसी दो दिन में ख़त्म कर दें, ताकि जब अगला क्वेश्चन आए तो उस समय उन्हीं के आंसर्स को रिव्यू किया जाए। तो आप कोशिश कीजिए पहले करने का, नहीं तो फिर रिव्यू नहीं होगा तो फिर थोड़ा आपको आपको भी अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो चलिए हम अपना टेस्ट एट का जो है वो डिस्कशन देख लेते हैं।
देखिए एक चीज़ और आप लोगों को ज़रूरी बात बतानी थी कि जैसे आप लोग जो करंट अफेयर की तैयारी कर रहे हैं, आपका फर्स्ट पेपर में जो सेकंड सेक्शन है करंट अफेयर का है, उसमें बेसिकली पॉलिटी और आईआर के क्वेश्चन आते हैं। फिर उसके बाद करंट अफेयर का आपका साइंस टेक जो आता है सेकंड सेकंड पेपर में थर्ड सेक्शन जो है साइंस टेक वो पूरा करंट है, और इकोनॉमी में भी काफ़ी कुछ हद तक आपका करंट से रिलेटेड दो से तीन चार क्वेश्चन आपको वहाँ मिलेंगे, दो से तीन। और यहाँ पे जो पॉलिटी वाला सेक्शन है उसको आपको करंट से ही जोड़ के लिखना होता है। तो इस प्रकार से आपका करंट अफेयर का काफ़ी रोल है। तो देखिए हम जो हमारे जो विज़न मैगजीन का जो डिस्कशन चलता है उसको आप ध्यान से देखा कीजिए। अभी देखिए जो जनवरी का फर्स्ट अभी लेक्चर आया कल की डेट में, उसमें अभी हम आपको जो क्वेश्चन दिए थे, ये आ, एक क्वेश्चन था आपका नागरिकता संशोधन अधिनियम पे, वो क्वेश्चन था Test series में, और अभी वहाँ पे डिस्कस किया हुआ है पूरा article, plus minus positive negative क्या होना चाहिए, सरकार क्या करता क्या है, सारी चीज़ों को वहाँ पे डिस्कस किया हुआ है एक एक पॉइंट, तो आप उसको भी वहाँ से देख सकते हैं। फिर उसी प्रकार से आर्थिक आधार पर जो आरक्षण वाला मुद्दा था वो भी उसमें आर्टिकल में कवर किया हुआ है, तो वहाँ से आपको पूरा टॉपिक कॉम्प्रिहेंसिवली मिल जाता है, ठीक है। तो कम से कम विज़न में जो पॉलिटी का सेक्शन होता है, एक मिनट, जो पॉलिटी का सेक्शन है वो आप कंप्लीट देखा कीजिए, बीपीएससी वालों के लिए हम बेसिकली बता रहे हैं। प्लस जो उसके बाद आईआर वाला सेक्शन है वो आप कंप्लीट देखा कीजिए, साइंस एंड टेक वाला जो सेक्शन है वो कंप्लीट देखा। ये तीन तो आप पूरे मंथ का देख डालिए। देखिए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी अभी आ रहा है, तो इतना तो आप एटलीस्ट देख लीजिए, सारे प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है। Polity, IR, science and tech तो कंप्लीट देखिए। उसके बाद इकोनॉमी जो है, इकोनॉमी और एनवायरनमेंट के जो सेक्शन है वो आप सेलेक्टेड जो मुद्दे हैं, बट हाईलाइटेड मुद्दे हैं, वो वाली चीज़ों को आप कवर कर सकते हैं। आप वीडियो अगर आप जैसे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ग्रुप से, और अगर पीडीएफ से देख के भी आप अपना प्रॉपर नोट्स बना के तैयार कर सकते हैं उन सारे टॉपिक्स को, तो आपको कहीं भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी करंट अफेयर के लिए। और हिंदी मीडियम में उससे बेहतर मटीरियल आप समझ लीजिए कहीं नहीं, आप किसी भी मैगजीन से पढ़ रहे होंगे तो चलिए ठीक है, लेकिन विज़न मैगजीन हिंदी माध्यम के लिए बेस्ट है, चूँकि इंग्लिश में भी अच्छी है वही, तो क्यों ना हम जो मटेरियल हमारे पास बेस्ट अवेलेबल है उसी को यूज़ किया जाए। तो आप लोग अभी जो जनवरी वाला लेक्चर आया उसको आप एक बार देखिएगा, तो आपको वहाँ पे दोनों आर्टिकल आपको कंप्लीट वहाँ मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब हम आते हैं अपने टेस्ट नंबर एट पे। तो ये देखिए टेस्ट एट का हम देखते हैं पहले पहला क्वेश्चन कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले प्रभावों को कम करने के लिए किए जाने वाले प्रयासों में भारत का क्या योगदान है, चर्चा करें। अब देखिए इस क्वेश्चन में अगर बेसिकली देखा जाए तो डायरेक्ट क्या पूछ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, सिर्फ डेफिनेशन पूछा। उसके बाद कह रहा है कि भारत द्वारा किए जाने वाले क्या प्रयास थे, कि भारत का क्या योगदान है। तो अब इतने में तो आंसर कंप्लीट नहीं होगा, लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज के अकॉर्डिंग हम अपने क्वेश्चन को, आंसर को फ्रेम करेंगे। तो कैसे करेंगे, पहले बताएं कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ठीक है। उसके बाद कह रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले प्रभावों को कम करने के लिए, it means कि हमें पहले प्रभाव बताने हैं, ठीक है।
तो अब हम ग्लोबल वार्मिंग से क्या इफेक्ट्स होने वाले होते हैं वो बताएंगे। अब बताएंगे उनको कम करने के लिए क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं भारत सरकार के द्वारा, ठीक है, क्योंकि प्रभाव जो है ये अपने आप में काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो लेकिन उसको भी आपको वेटेज उतना ही देना है कि आप दो पेज में ग्लोबल वार्मिंग की डेफिनेशंस के साथ और होने वाले प्रभाव के साथ दो पेज में आप ख़त्म कर दिए। अब आपके पास पूरे दो पेज बच रहे हैं जो मेन कंटेंट का है, जिसमें भारत के लिए प्रयास, भारत क्या योगदान कर रहा है उस पे बताने को, तो आपको दो पेज देना पड़ेगा इस प्रयास पे, भारत के योगदान पे, तो फिर आपका कंप्लीट आंसर बनता है, ठीक है। तो अब योगदान में भारत द्वारा किए गए योगदान में देखिए, जैसे आप सेक्टर वाइज भारत क्या कर रहा है वो आप इस तरीके से बता सकते हैं, लेकिन एक तरीके से आप देखिए जो I N D C था, पेरिस क्लाइमेट जो सम्मेलन हुआ था उसके अकॉर्डिंग, तो I N D C के तहत भारत जो जो कर रहा है वो क्या है, उस भारत का ही प्रयास है ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट को कम करने के लिए, तो वो आप जितने पॉइंट्स हुए वो बता सकते हैं इंटरनेशनली। फिर उसी तरह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी है जो कि सौर ऊर्जा पे मतलब फोकस कर रहा है, जिसकी वजह से आपका समझ लीजिए एनर्जी कंजम्पशन वगैरह वगैरह, तो ग्लोबल वार्मिंग से ऑल वो कनेक्टेड। फिर उसी प्रकार से मतलब आप इस तरीके से जो डायमेंशंस हैं उनको निकाल के जो एनर्जी पॉलिसी है इंडिया की, रिन्यूएबल एनर्जी पॉलिसी है, उसको आप दिखा सकते हैं, ठीक है। और भी चीज़ें हैं जिसको आप सेक्टर वाइज फिर दिखा सकते हैं कि भारत ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए, ग्रीन हाउस गैसेस को एक तरीके से कम करने के लिए क्या काम कर रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं कि नैनो टेक्नोलॉजी से आप क्या समझते हैं। इस क्षेत्र में वर्तमान में हुई प्रगति को बताते हुए यह स्पष्ट करें कि भारत की मूलभूत समस्याओं को किस प्रकार यह दूर कर सकता है, ठीक है। अब देखिए, जब भी टेक्नोलॉजी वाला कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसमें आपको टेक्निकल डिटेल में नहीं घुसना है, क्योंकि आपको ये हमेशा ध्यान रखना है कि आप ये एक जीएस का आंसर लिख रहे हैं, जनरल स्टडी है, ठीक है। आप कोई मतलब स्पेसिफिक कोई सब्जेक्ट का आंसर नहीं लिख रहे हैं, मतलब कहीं कोई स्पेसिफिक डिसिप्लिन का आंसर नहीं लिख रहे हैं आप, ये आप जनरल स्टडी है, एक जनरली जो एक नॉलेज होना चाहिए एक स्टूडेंट को, वो आपको यहाँ रिप्रेजेंट करना है, टेक्निकलिटी में घुसना नहीं है। तो आप नैनो टेक्नोलॉजी का बेसिक समझाएंगे कि क्या है नैनो टेक्नोलॉजी में क्या होता है, और इस क्षेत्र में हुई वर्तमान प्रगति की जब बात कर रहा है तो देखिए बहुत लोगों ने क्या है कि उस नैनो टेक्नोलॉजी के अप्रोचेस को बता दिया कि किस प्रकार से नैनो टेक्नोलॉजी, किस अप्रोच को यूज़ करके नैनो टेक्नोलॉजी से कैसे हम कोई रिसर्च या फिर कोई डेवलपमेंट करते हैं, मतलब इतने डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। फिर ईयरली उन्होंने मतलब बताया हुआ है कि कैसे क्या क्या हुआ क्या हुआ, मतलब बहुत ज़्यादा डिटेल है ना, तो वो आपको अभी याद रह सकता है ना बाद में याद रहेगा, और ना ही एग्जामिनर को वो समझ में आएगा कि वो मतलब एक फैक्चुअल डेटा उतना मतलब कोई मतलब नहीं रह जाता जब तक कि सेंस ना उसमें आए।
तो इसलिए आपको वर-, इस क्षेत्र में वर्तमान में हुई प्रगति को बताते हुए कहने का मतलब था कि जो अभी रिसेंट में नैनो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट सामने आया है, कोई रिसर्च सामने आई है, कोई कुछ ऐसा कुछ खोजा गया जिससे कि मतलब कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो रहे हैं, तो वो रिसेंट डेवलपमेंट को बताना है। और फिर आपको भारत की मूलभूत समस्याओं को दिखाना होगा कि सेक्टर वाइज आप उसको कृषि से संबंधित जोड़ दीजिए, स्वास्थ्य से, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे भी है, उन सब चीज़ों को आप सेक्टर वाइज दिखा सकते हैं कि नैनो टेक्नोलॉजी किस प्रकार से हेल्प किया है, और उस सभी क्षेत्रों के एक एक दो दो एग्जाम्पल देते हुए नैनो टेक्नोलॉजी का आप निकाल सकते हैं। उसी प्रकार देखिए भारत भी काफ़ी नैनो टेक्नोलॉजी पे काम किया है, तो आप उन एग्जाम्पल्स में भारत के जो डेवलपमेंट्स हैं उनको ज़रूर डालें। उनको जब डालते हैं तभी आपका वो आंसर आपका जीएस का और कॉम्प्रिहेंसिव और हमारे लिए बेहतर आंसर बनेगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो ये सब आप ध्यान रखिए, जब भी टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन आप सॉल्व करें तो उसमें कभी भी टेक्निकलिटी डिटेल नहीं। अब जैसे कभी मान लीजिए कोई केमिकल रिएक्शन लिखने लग गए, नहीं लिखने की ज़रूरत है। जैसे न्यूक्लियर एनर्जी वाला क्वेश्चन था, उसमें पूरा न्यूक्लियर फिजन एंड फ्यूजन समझाने लगे, कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। आपको न्यूक्लियर एनर्जी से मतलब है, टेक्नोलॉजी नहीं समझाना है। तो बेसिक ये है, आप इसको ध्यान रखिएगा नेक्स्ट टाइम से। आगे है सार्वभौमिक बुनियादी आय से आप क्या समझते हैं, यदि भारत में इसे लागू कर दिया जाए तो इसके क्या लाभ और हानि है। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था। इसमें आपको basic income, universal basic income क्या है, उसके क्या कंपोनेंट्स हैं, क्या कैसे हैं, उसके बारे में आपको थोड़ी समझाना है। उसके बाद बताना है कि अगर इसे भारत में लागू किया जाता है तो क्या समस्याएँ आएंगी, किस प्रकार की चुनौतियाँ हैं और, और उससे क्या-क्या लाभ है अगर लागू करते हैं तो, ठीक है। तो ये रहा आपका बेसिक। और देखिए आपको ज्वाइन करना है तो आप डायरेक्ट यहाँ से इस मैसेज पे, इस नंबर पे मैसेज कीजिए और इसको ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा ग्रुप है और ये ग्रुप भी काफ़ी मतलब <laughs> डिसिप्लिन्ड है, जो कि बहुत ही अच्छा लगा। तो आप लोग लग, लगता भी है कि हाँ मेंस के स्टूडेंट हैं, प्रीलिम्स क्लियर किए हुए हैं आप लोग, तो वो डिसिप्लिन दिखती है आप लोगों में। आइए कुछ आंसर्स देख लेते हैं जो बेहतर आंसर हैं। ये देखिए आंसर संगीता कुमारी जी का आंसर है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग वाले क्वेश्चन पे। तो इंट्रोडक्शन में उन्होंने डेफिनेशन दिया और इनका देखिए स्ट्रक्चर बहुत ही बेहतर स्ट्रक्चर है और कम शब्दों में बहुत सारी बातों को इन्होंने लिखा है, बल्कि इनको थोड़ा सा इलेबोरेट करने की ज़रूरत थी, वो हम अभी हम देखेंगे। तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग की डेफिनेशन बताया, ग्लोबल वार्मिंग के कारण को बता दिया जल्दी जल्दी, ठीक है। ज़्यादा इसमें देखिए आपको डिटेल में नहीं जाना है क्योंकि ये आपका उतना कोई महत्वपूर्ण नहीं था, तो इसको आपने यहाँ पे पॉइंट वाइज बता दिया कि क्या कारण है। अब आ गए हम सीधे ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव पे। एक एक करके देखिए इतने सारे प्रभाव देखिए, तापमान में तेजी से वृद्धि, जल के स्रोत की कमी, समुद्र जल स्तर में लगातार वृद्धि, ये सब वर्षा चक्र में परिवर्तन, इस प्रकार से ये सारे ढेर सारे रीज़न इन्होंने बताया कि क्या प्रभाव हो सकते हैं। एक डायग्रामेटिकली उन्होंने दिखा दिया फ्लो चार्ट के माध्यम से क्या प्रभाव हो सकते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था क्या, ये दिखा वो ये आंसर का एक फ्लो की वजह से, ठीक है। अब उसके बाद दिखाना था कि भारत का क्या योगदान है उस, तो उसमें देखिए सबसे ये इनका तरीका ये भी अच्छा ही, हम बोलना भी चाह रहे थे कि जब आपका कहा जा रहा है कि भारत का क्या योगदान है तो आप एक पैराग्राफ विश्व के योगदान के लिए दे सकते हैं और वो आपका कनेक्टिंग पैराग्राफ बनता है कि ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को कम करने के लिए विश्व द्वारा ये प्रभाव, ये प्रयास किए जा रहे हैं तथा अब आप नेक्स्ट पैराग्राफ से शुरुआत कर देंगे कि भारत के द्वारा भी इस प्रकार के योगदान दिया जा रहा है। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो जो प्रयास थे उनको इन्होंने सम्मेलन के माध्यम से जो भी कुछ क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो थे आपका स्टॉकहोम से लेके अभी का जो कोटाविस वाला हुआ कॉप ट्वेंटी फोर, वहाँ तक उन्होंने कंप्लीट कर दिया कि ये ये सम्मेलन हुए। तो ये देखिए छोटे से मतलब पॉइंट में ये चीज़ें हो गई कि हाँ अंतर्राष्ट्रीय प्रयास ये थे। अब आ गए इंडिया के प्रयास पे। अब यहाँ पे देखिए इन्होंने पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही बेहतर तरीके से लिखे हैं। ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, सभी को पता होने चाहिए, ठीक है। National action plan on climate change के सारे आठों जो मिशन थे वो, फिर उसके बाद देखिए अंतर्राष्ट्रीय सौर मिशन की बात किया, हरित अधिग्रहण अधिनियम बताया, पर्यावरण अधिग्रहण विधेयक को बता दिया, तो ठीक है बी एस फोर से सीधे सिक्स पे जा रहे हैं उसके बारे में बता दिया, ठीक है। और इस तरीके से बहुत सारे उन्होंने स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में एनवायरमेंटली जो अनुकूल मकान को बनाने का, फिर कैंपा के बारे में बताया, तो मतलब बहुत सारे पॉइंट्स इन्होंने बताया है कि क्या भारत का योगदान है, भारत क्या कर रहा है, ठीक है, सोलर पंप के इस्तेमाल वगैरह। और यहाँ पे कंक्लूजन देके इस पेज इसी पे यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया, चौथा पेज कंप्लीट नहीं हुआ। तो अब देखिए यहाँ पे यही ध्यान रखने की ज़रूरत थी कि ये जो इन्होंने ये सारे प्रभाव लिखे हैं इसको थोड़ा इलेबोरेट करके इसको चार पेज तक कंप्लीट कर देती तो ये बेस्ट आंसर होता। अभी भी ये बेस्ट आंसर ही है क्योंकि इसमें सारे पॉइंट्स हैं, सारे डायमेंशन कवर हैं और बहुत ही बेहतर तरीके से ये आंसर लिखा हुआ है, बहुत ही सधा हुआ आंसर है, ठीक है। अब देखिए पंचवर्षीय कंक्लूजन में भी इन्होंने पंचवर्षीय योजना ग्यारह बारह को लेते हुए सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है, इस प्रकार से कंक्लूड किया गया। तो बहुत ही अच्छा आंसर था ये इनका। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर देख लेते हैं। तो ये तीसरे क्वेश्चन में देख लेते हैं यूबीआई पे जो था कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम पे, ये ज्योति चौधरी जी का आंसर है। ने इसमें देखिए स्टार्ट किया गया सीधा डायरेक्ट डेफिनेशन से कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम है क्या, कि एक फिक्स्ड इनकम है जो कि every adult, rich, poor and जो भी वर्किंग है, नॉन वर्किंग है, इन सभी को गवर्नमेंट के द्वारा दिया जा रहा है बिना किसी डिस्पैरिटी के, बिना किसी प्रकार के डिस्क्रिमिनेशन के, ठीक है, क्योंकि ये यूनिवर्सल है। तो उस, उसके बाद बताया गया कि कंपोनेंट्स क्या है, यूनिवर्स यूनिवर्सैलिटी है, अनकंडीशनैलिटी एंड एजेंसी। एजेंसी मतलब कौन दे रहा है, तो गवर्नमेंट दे रही है, ठीक है। अनकंडीशनल बिना किसी शर्त के वो सभी को दिया जाएगा, यूनिवर्सल, ठीक है। तो ये कंपोनेंट बताया गया। फिर बताया गया कि क्या रीजंस होने चाहिए मतलब यूबीआई के लिए।
तो वो बताया कि इनइक्वालिटीज़ चूँकि बढ़ती जा रही है, गैप है, उसको कम करने के लिए। दूसरा बोला कि जॉबलेसनेस बढ़ती जा रही है ऑटोमेशन वगैरह की वजह से, तो थोड़ा उन्हें सहायता देने की ज़रूरत है। फिर बोला जा रहा है कि implementation of UBI in India किस प्रकार से होगा, तो उसके लिए की फीचर्स दिया गया कि क्या होना चाहिए। तो जैसे तेंदुलकर कमेटी के अकॉर्डिंग जो पॉवर्टी लाइन है उसको दिखा के कि इससे ऊपर ही देना पड़ेगा, मतलब इस तरीके से तभी, मतलब ऐसा दिया जाए कि इससे वो ऊपर आ सके तभी गरीबी ख़त्म हो सकती है, मतलब कम हो सकती है। उसके बाद दिखाया गया कि 75% लगभग पॉपुलेशन यूबीआई के अंतर्गत आ जाएगा। फिर कॉस्ट एंड फिस्कल स्पेस जो है उससे रिलेटेड जो भी है डेटा की, मतलब किस प्रकार से फिस्कल पॉलिसीज़ पे भी प्रभाव डालेगा, ठीक है, कितना कॉस्ट आना है सेंट्रल गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स वगैरह हैं उससे रिलेटेड करके कि कितना पैसा उस पर जाना पड़ेगा। फिर है इनकम जो ट्रांसफ़र है वो डीबीटी के थ्रू किस प्रकार से कैसे होना चाहिए वगैरह, उस तरह की बात है। और ग्रेजुअलिज्म को यूज़ किया जाए कि मतलब धीरे धीरे किया जाए, चाहे स्टार्टिंग वुमन से और ऐसे ऐसे। तो ये बेसिक की फीचर्स दिखाने की कोशिश किया गया कि ऐसा किया जा सकता है, किया जाना चाहिए। अब एडवांटेज बताया गया है कि क्या इसको एडवांटेज होने चाहिए हैं, तो वो बताया गया एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी होगी, पॉवर्टी रिडक्शन है, ठीक है, फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा, वुमेन एम्पावरमेंट भी होगा एंड साइकोलॉजिकल बेनिफिट्स भी होंगे, ठीक है। उसके बाद डिसएडवांटेजेस बताए गए हैं कि जो cost to the tax payers के उस पर ही कॉस्ट पे उन्हें पैसा दिया जाएगा, तो ये एक निगेटिव दिखाया गया है। इन्फ्लेशन बढ़ सकता है ऐसा बताया गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि निगेटिव पॉइंट्स और पॉजिटिव पॉइंट्स को हेडिंग वाइज सब पॉइंट बना के इसको दिखाया गया, जो कि एक बेहतर तरीका है। तो ये रहा है कंप्लीट आंसर आपका ये सेकंड का। आप लोग देखिए इस आंसर से आप पॉइंट समझ लिए, उसके बाद आपको घबराना नहीं, आपको जो बेहतर आंसर होंगे, हम लोग क्या करते हैं 4 5 6 आंसर को बेहतर जो आंसर हमें लगते हैं 8-10 आंसर, उन्हें अलग करके फिर उन 10 में कंपेयर करते हैं और लास्ट में आपको हर आंसर पे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके लगभग आपको दो-दो आंसर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आपका वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ वो तैयार हो जाए टॉपिक। तो आप घबराइए नहीं, 15 अप्रैल को आपको कंप्लीट पीडीएफ जो मिल जाएगी वो आपका कंप्लीट नोट्स की तरह होगा, जिसको आप एग्ज़ाम तक पूरा रिवाइज करते रहेंगे तो मतलब मेंस आपका बहुत ही शानदार जाएगा, क्योंकि उससे बाहर क्वेश्चन आने नहीं है, वो लगभग सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं, क्योंकि आपको पता ही है सेलेक्टेड क्वेश्चन करना होता है, 5 में से 3 करना है, 2 करने हैं, 3 करने हैं, तो आप इतना कवर कर लेंगे तो आपको वो 3 क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेंगे। तो इसलिए आप लोग परेशान नहीं होइए, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए वो। ये अब देख लेते हैं नैनो टेक्नोलॉजी आंसर पे, ये रघुवंश जी का आंसर है। और यहाँ पे देखिए स्टार्ट में देखिए कोई इसमें ज़्यादा टेक्निकल डिटेल्स नहीं दी गई हैं, नैनो टेक्नोलॉजी क्या है सीधा सीधा बताया गया है और ये किस किस क्षेत्रों में ये अपना इसका प्रभाव है, इस किससे वहाँ पे हेल्प कर रहा है, उस चीज़ों को जोड़ते हुए आगे बढ़ गए कि अब यहाँ पे हालांकि देखिए काफ़ी हिस्टोरिकल डेटा दिया हुआ है, वो मतलब आप नहीं याद रख सकते हैं, उसकी ज़रूरत नहीं है। तो आप हिस्टोरिकल डेटा देने का कोई उतना खास ज़रूरी नहीं है। आप कोशिश कीजिए कि अगर हिस्टोरिकल देना भी है, दे भी रहे हैं, तो आप अपने इंडिया से रिलेटेड हिस्टोरिकल पे दीजिए कि नैनो टेक्नोलॉजी जो मिशन स्टार्ट हुआ, ये जैसे यहाँ पे इन्होंने पंचवर्षीय योजनाओं की बातें की हैं, ये बढ़िया तरीका है इनका। पंचवर्षीय योजना के माध्यम से बताया जा रहा है कि कब से नैनो टेक्नोलॉजी वगैरह पर ध्यान देना शुरुआत किया है गवर्नमेंट और अभी फ़िलहाल क्या चल रहा है। तो इस प्रकार से इन्होंने ये सारी बातें बता दी। फिर उसके बाद नैनो मिशन जो था उस चीज़ों को बताया। और देखिए भारत पे ही फोकस करेंगे तो तभी आपका आंसर बेहतर भी होगा। बाहर पे इंफॉर्मेशन आप अभी इकट्ठा कर लेंगे लेकिन याद नहीं होगा, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखिए उसके बाद बताया गया, पूछना था कि किन किन क्षेत्रों में प्रयोग इसका किया जा सकता है। तो अब इसको देखिए कनेक्ट इन्होंने कर दिया लाइन को कि भारत नैनो टेक्नोलॉजी का प्रयोग निम्नलिखित क्षेत्रों में करके मूलभूत समस्याओं को दूर कर सकता है। इसको कहते हैं टेलर मेड आंसर, कि आपको बताना वही है नैनो टेक्नोलॉजी का प्रयोग क्या है विभिन्न क्षेत्रों में। चूंकि ये पूछ रहा है कि मूलभूत समस्याओं को कैसे दूर करने में मदद कर सकता है, तो आप उस चीज़ को कनेक्ट कर दिए। तो ये है तरीका। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं, आप सीखते रहेंगे धीरे धीरे। तो देखिए इन्होंने बताया कि विभिन्न क्षेत्रों में क्या प्रयोग है। कृषि के क्षेत्र में, अब ये तो समस्या है ही, तो इस क्षेत्र में जो भी होगा वो, निर्माण के क्षेत्र में, ऊर्जा, जल शोधन, प्रतिरक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र में। डायग्रामेटिकली बता दिया गया कि मेरा अगला जो आंसर आने वाला है वो इन पार्ट्स में होगा। अब आप चिकित्सा के क्षेत्र में बता दिए, ठीक है, उससे रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट्स है वो बताया, प्रतिरक्षा के क्षेत्र में, फिर किस कृषि के क्षेत्र में, ठीक है, जल शोधन, निर्माण क्षेत्र, ऊर्जा क्षेत्र। तो इस प्रकार से आप हेडिंग वाइज काम करेंगे तो। और एक चीज़ आप लोगों को कहना है कि देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप हर आंसर में डायग्राम बनाएं। अब बहुत लोगों को हम देखें कि मतलब अब ग्लोबल वार्मिंग का आंसर है तो उसमें सूरज <laughs> मतलब क्या क्या बना देते हैं, फिर ऐसे वैसे सूरज रो रहा है, मतलब इस तरीके का मतलब डायग्राम ना बनाए। पहली चीज़ तो फ़नी ना बनाए, क्योंकि वो बहुत ही गलत इम्पैक्ट डालेगा एग्जामिनर पे। दूसरी चीज़ अननेसेसरी ना बनाए। आप कोशिश कीजिए कि एक आंसर में मैक्सिमम एक डायग्राम, वैसे ज़रूरी भी नहीं है कि मतलब आपको सब में एक डायग्राम देना ही देना है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा एक डायग्राम, उससे ज़्यादा डायग्राम देने की कोशिश करना ठीक नहीं है, क्योंकि ये फिर आप वो अगर डायग्राम बना रहे हैं तो आपका स्पेस कम हो जाएगा, स्पेस जब कम होगा तो आप लिख कम पाएंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं दिखना चाहिए कि स्पेस भरा गया है डायग्राम के माध्यम से, ऐसा नहीं लग, दिखना नहीं चाहिए। तो ठीक है, इन सब छोटी छोटी बातों पर आप लोग ध्यान रखिए और बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग आंसर लिख रहे हैं, लिखते रहिए और अपनी स्पीड को आप बढ़ाइए और स्पीड तेज़ कीजिए।
क्योंकि अभी देखिए तेईस चौबीस हो ही गया है और अब हम लोग हम लोग भी स्पीड बढ़ाएंगे, क्योंकि पंद्रह अप्रैल तक चाहते हैं ख़त्म कर दें, ताकि आपके पास एक महीना डेढ़ महीना का टाइम मिले उन आंसर को बेहतर तरीके से याद करने में और उसको और कंटेंट रिच बनाने में। तो इस तरीके से हम चाहते हैं कि बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट आपके माध्यम से आए इस बार बीपीएससी चौंसठवीं में Ias Hindi की तरफ से। तो ठीक है, आप लोग इसी तरह पढ़ते रहिए, लगे रहिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। आपको कोई कमी लगे, कोई फीडबैक देना हो तो उसे ज़रूर कमेंट कीजिए। ठीक है फिर, thank you, thank you दोस्त।